नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज की प्रश्नोत्तरी श्रृंखला में। और आज हम आगे चलते हैं नए प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, गेहूं बनाम गुलाब किसकी निबंध रचना है? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी जी की रचना है। अगला प्रश्न है, रामवृक्ष बेनीपुरी जी की संपूर्ण रचनाएं किस में संकलित हैं? तो बेनीपुरी ग्रंथावली भाग आठ में संकलित हैं, यानी आठ भागों में संकलित हैं। अगला प्रश्न है, रामवृक्ष बेनीपुरी ने 1920 में किस आंदोलन में भाग लिया? तो रामवृक्ष बेनीपुरी ने 1920 में असहयोग आंदोलन में भाग लिया। अगला प्रश्न है, रामवृक्ष बेनीपुरी के कविता संग्रह का नाम बताइए। तो नया आदमी है। उसके बाद है, रामवृक्ष बेनीपुरी जी की जीवनी साहित्य की रचनाओं के नाम बताइए। तो जीवनी साहित्य की रचनाएं काफ़ी हैं, शिवाजी, विद्यापति, मंगर, गुरु गोविंद सिंह, रोजा लक्जमबर्ग, जयप्रकाश नारायण एक जीवनी, कार्ल मार्क्स। तो शिवाजी, विद्यापति, मंगर, गुरु गोविंद सिंह, रोजा लक्जमबर्ग, जयप्रकाश नारायण एक जीवनी, कार्ल मार्क्स। रामवृक्ष बेनीपुरी की यात्रा साहित्य की रचनाओं के नाम बताइए। <clears throat> यात्रा साहित्य की रचनाओं के नाम हैं उड़ते चलो उड़ते चलो, पैरों में पंख बांधकर। तो सबसे जो महत्वपूर्ण कृति मानी जा सकती है, रचना मानी जा सकती है यात्रा साहित्य में, वो पैरों में पंख बांधकर है। मील के पत्थर किसकी रचना है? तो मील के पत्थर है वो रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। अगला है, अंबपाली नाटक के नाटककार का नाम बताइए। तो अंबपाली नाटक के नाटककार का नाम रामवृक्ष बेनीपुरी है। रामवृक्ष बेनीपुरी की कहानी संग्रह का नाम बताइए। तो चिता के फूल है। विद्यापति पदावली का संपादन किसने किया? तो रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने किया। विद्यापति पदावली का संपादन रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने किया। बिहारी सतसई की सुबोध टीका किसने लिखी? तो रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने लिखी। अगला है, कुछ मैं कुछ वे रामवृक्ष बेनीपुरी जी की किस प्रकार की रचना है? तो ये आत्मकथात्मक रचना है, यानी रामवृक्ष बेनीपुरी जी की आत्मकथात्मक रचना का नाम है कुछ मैं कुछ वे। अगला है, बाल गोविंद भक्त किसकी रचना है? तो बाल गोविंद भक्त है वो रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। उसके बाद है, माटी की मूर्तें रामवृक्ष बेनीपुरी की किस विधा की रचना है? तो ये कहानी संग्रह है। तो माटी की मूर्तियां रामवृक्ष बेनीपुरी की किस विधा की रचना है? तो इसका उत्तर है कहानी संग्रह।
अगला है गांधीनामा रामवृक्ष बेनीपुरी की किस विधा की रचना है? तो ये स्मृति चित्र है, यानी रामवृक्ष बेनीपुरी जी का ये स्मृति चित्र है। कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी जी को कहा जाता है। कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? तो रामवृक्ष बेनीपुरी जी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म कब हुआ? तो ये प्रश्न देखिए, बहुत लंबा दिया है लेकिन आपको देखना पड़ेगा। रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जन्म कब हुआ? कुछ साक्ष्यों के अनुसार रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म 23 दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे को हुआ। तो कुछ पुस्तकों में 23 दिसंबर 2002 भी अंकित है। तो 23 दिसंबर 2002 अठारह सौ निन्यानवे तथा राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक में 23 दिसंबर 1900 अंकित है। तो दोस्तों, प्रश्न अगर आए तो वास्तविक रूप से यही अब अपने को करना है कि ऑथेंटिक बुक जो मानी जाएगी वो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ही मानी जाएगी। हालाँकि अलग-अलग जगह पर ये दोनों सन संवत मिलते हैं, तो इनको हमें ध्यान में रखना है। और 23 दिसंबर 1900 ही अंकित है, वो ही करना है। अगला है, पतितों के देश में रामवृक्ष बेनीपुरी की किस विधा की रचना है? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी जी की उपन्यास विधा की रचना है, यानी उपन्यास विधा की क्या है, रचना है। अगला प्रश्न देखते हैं, शेक्सपियर के गाँव में, शेक्सपियर के गाँव में किसकी रचना है? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी जी की रचना है। क्योंकि आज हम बेनीपुरी जी की रचना पढ़ रहे हैं तो निश्चित उत्तर भी बेनीपुरी जी आएगा। रामवृक्ष बेनीपुरी जी द्वारा संपादित पत्र पत्रिकाओं के नाम बताइए। तो नई धारा, चुन्नू मुन्नू, तरुण भारत, किसान मित्र, गोलमाल, बालक, लोक संग्रह, योगी, जनता, हिमालय, युवक, कर्मवीर। तो नई धारा, चुन्नू मुन्नू, तरुण भारत, किसान मित्र, गोलमाल, बालक, लोक संग्रह, योगी, जनता, हिमालय, युवक, कर्मवीर। तो बहुत सारे पत्र हैं भाई, और इनको याद रखना भी क्या है, एक हँसी मजाक तो नहीं है। तो नई धारा, चुन्नू मुन्नू, तरुण भारत, किसान मित्र, गोलमाल, बालक, लोक संग्रह, योगी, जनता, हिमालय, युवक, कर्मवीर। अगला है, गेहूँ बनाम गुलाब अध्याय में गेहूँ और गुलाब किसके प्रतीक है? गेहूँ छूट गया। तो गुलाब भौतिकता का तथा नहीं, सॉरी, गेहूँ भौतिकता का तथा गुलाब मानसिक आनंद का या अथवा मानसिक तृप्ति का। तो गेहूँ है वो भौतिकता का प्रतीक है, गुलाब मानसिक आनंद का अथवा मानसिक तृप्ति का है। तो सबसे बड़ा जो आनंद होता है वो मानसिक तृप्ति या मानसिक आनंद होता है, यानी भौतिकता से बड़ा क्या है? मानसिक आनंद होता है। आदमी दो रोटी, सूखी रोटी खा करके भी संतुष्ट हो सकता है और आदमी महलों में पकवान खाकर भी संतुष्ट नहीं हो सकता। हमारा घर चाहे कैसा भी हो, चाहे झोंपड़ी हो, हम दूर दराज जाकर भी उस झोंपड़ी के लिए तरस जाते हैं, जबकि महलों में रह रहे हैं लेकिन फिर भी झोंपड़ी के लिए तरस जाते हैं। तो कहने का मतलब है कि भौतिकता बड़ी नहीं है, मानसिक आनंद अथवा मानसिक तृप्ति है वो सबसे बड़ी है। जितना मिले उसको मस्ती के साथ यानी आनंद लीजिए, या यूँ कहें कि गुलाब सूक्ष्म जगत का प्रतीक है और गेहूँ स्थूल जगत का प्रतीक माना गया। तो गुलाब सूक्ष्म आनंद है और गेहूँ है वो बाहरी जगत का प्रतीक है, यानी तड़क भड़क है। आज का मनुष्य भौतिक आवश्यकताओं को महत्व देने के चक्कर में किसको खो रहा है? तो ये सबसे बड़ी बहुत ही अजब गजब स्थिति हो रही है मनुष्य के साथ कि भौतिक आवश्यकताओं के आवश्यकताओं को महत्व देने के चक्कर में किसको खो रहा है? मानसिक शांति को। इस मनुष्य को एक जीवन मिलता है और उसी को वो पूरे जीवन भर यानी भौतिकता के चक्कर में अशांत बनाए रखता है, जबकि वो इस यथार्थ को नहीं समझ पाता है कि वास्तविक रूप से जीवन क्या है। हंसना, खेलना, बोलना, उठना, बैठना, आनंद लेना जीवन है। लेकिन मनुष्य है वो क्या करता है? आनंद के स्थान पर भौतिकता को महत्व देता रहता है और वही भौतिकता है वो उसके जीवन का चैन छीन लेती है। वर्तमान में गुलाब किसका प्रतीक बनता जा रहा है? तो वर्तमान में गुलाब है वो विलासिता का प्रतीक बनता जा रहा है, यानी भोग विलास का प्रतीक बनता जा रहा है। यूटोपिया का अर्थ क्या है? कल्पना लोक या ऐसा संसार जो कल्पना में संभव हो, अथवा आदर्श समाज, देश या ऐसी काल्पनिक व्यवस्था जो हर हाल में अच्छी हो। तो यूटोपिया का अर्थ क्या है? यानी ऐसा काल्पनिक लोक लोक जो हर हाल में अच्छा हो, यानी ये काल्पनिक जो आदर्श है उसको यूटोपिया कह सकते हैं।
अगला है, मनुष्य अपनी वृत्तियों को वश में कैसे कर सकता है? मनुष्य अपनी वृत्तियों को ऊर्ध्वगामी करके, ऊर्ध्वगामी का मतलब ऊंचा उठा करके वश में कर सकता है। यानी उन अपने विचार उन्नत बनाइए, अपने आप हम ऊंचे उठ सकते हैं। और हमारे विचार अगर घटिया किस्म के होंगे, निम्न स्तर के होंगे, तो हम ऊंचे नहीं उठ सकते। तो मनुष्य अपने आप को ऊर्ध्वगामी बना लेगा, उसी दिन से ऊपर उठने लग जाएगा। वर्तमान में गेहूं किसका प्रतीक बनता जा रहा है? तो हाड़ तोड़ परिश्रम का, जो पेट की भूख भी अच्छी तरह से शांत नहीं कर सके। तो हाड़ तोड़ परिश्रम का जो पेट की भूख को भी अच्छी तरह से शांत नहीं कर सके, उसका प्रतीक बनता जा रहा है। अगला है, वंदे वाणी विनायक का प्रकाशन वर्ष कौन सा है? तो रामवृक्ष बेनीपुरी की जी की रचना वंदे वाणी विनायक का प्रकाशन वर्ष 1916 है। ये याद रखना है, 1916 है। रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना तथागत का प्रकाशन वर्ष कौन सा है? तो तथागत का प्रकाशन वर्ष 1912 है। तो वंदे वाणी विनायक का प्रकाशन वर्ष 1916 है और तथागत का प्रकाशन वर्ष 1912 है। जंजीरें और दीवारें किसकी रचना है? तो जंजीरें और दीवारें रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। रामवृक्ष बेनीपुरी के ललित गद्य की रचनाओं के नाम बताइए। अब ये ललित गद्य की रचना है वंदे वाणी विनायक, वंदे वाणी विनायक, सतरंग इंद्रधनुष, हवा पर और नई नारी। वंदे वाणी विनायक, सतरंग इंद्रधनुष, हवा पर और नई नारी। शकुंतला व सिंहल विजय किसकी रचनाएं हैं? तो रामवृक्ष बेनीपुरी की रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, लाल तारा, ये अपने कोर्स में भी है लेकिन रचना का नाम है लाल चीन, रूसी क्रांति, आंसू की तस्वीरें, झोंपड़ी का रुदन किसकी रचनाएं हैं? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी की रचनाएं हैं। किसकी रचनाएं हैं? रामवृक्ष बेनीपुरी की रचनाएं हैं। झोंपड़ी का रुदन, आंसू की तस्वीरें, लाल तारा, ये किसकी रचनाएं हैं? रामवृक्ष बेनीपुरी की। शमशान में अकेली अंधी लड़की के हाथ में अगरबत्ती, काफी बड़ा नाम है। शमशान में अकेली अंधी लड़की के हाथ में अगरबत्ती किसकी रचना है? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। गांव के देवता नया समाज बैजू मामा किस रचनाकार की रचनाएं हैं? तो ये रामवृक्ष बेनीपुरी जी की रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है जो बहुत ही मोस्ट है और अपने कोर्स में भी है, भोर का तारा एकांकी संग्रह का प्रकाशन कब हुआ? 1946 में एकांकी संग्रह की सारी रचनाएं कहाँ लिखी गई थी? प्रयाग में लिखी गई थी। तो भोर का तारा है 1946 में प्रकाशित हुआ और एकांकी संग्रह की जितनी भी रचनाएं हैं, भोर का तारा तो सिर्फ एक एक, एक एकांकी है।
तो इस एकांकी संग्रह में बहुत सी एकांकियाँ हैं तो इनमें जो रचना है वो प्रयाग में लिखी गई थी। जगदीश चंद्र माथुर के संस्मरण रचनाओं के नाम बताइए। तो दस तस्वीरें उन्नीस सौ बासठ में, जिन्होंने जीना सीखा उन्नीस सौ बहत्तर में। ये जगदीश चंद्र माथुर की संस्मरण रचनाएँ हैं जो दस तस्वीरें उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुई और जिन्होंने जीना जाना उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुई। बहुजन संप्रेषण के माध्यम किसकी रचना है? ये रचना याद रखें भाई, अलग ही रचना है, सब रचनाकारों से अलग ही रचना है ये। तो जगदीश चंद्र माथुर की रचना है। अगला है जगदीश चंद्र माथुर के एकांकी संग्रहों के नाम बताइए। तो जगदीश चंद्र माथुर के एकांकी संग्रहों का नाम बताना है। तो भोर का तारा 1946, ओ मेरे सपने 1950, मेरे श्रेष्ठ एकांकी रंग 1900 सॉरी भोर का तारा 1946, ओ मेरे सपने 1950, मेरे श्रेष्ठ रंग एकांकी। मेरे श्रेष्ठ रंगमंची एकांकी होता है ये, रंग एकांकी मतलब रंगमंची एकांकी। तो ये प्रश्न अपने आप में मोस्ट है क्योंकि भोर का तारा का प्रकाशन वर्ष है 1946 है। अगला है जगदीश चंद्र माथुर ने कितने कठपुतली नाटकों की रचना की? कितने कठपुतली नाटकों की रचना की? तो ये है दो कठपुतली नाटकों की रचना की। जगदीश चंद्र माथुर की उपन्यास रचनाओं के नाम बताइए। तो उपन्यास रचनाओं के नाम है यादों का पहाड़, आधा पुल, मुट्ठी भर कांकर, मुट्ठी भर कांकर, कांकर यानी कंकड़, न छोड़े खेत, धरती धन्य अपना 2007 में प्रकाशित हुआ है और ये रचना है वो 2007 में प्रकाशित हुई है। रीढ़ की हड्डी एकांकी के एकांकीकार का नाम बताइए। ये बहुत ही मोस्ट एकांकी है और ये पहले बहुत सालों तक कोर्स में चलती रही है। तो जगदीश चंद्र माथुर है। रीढ़ की हड्डी एकांकी और, और लगभग आप सभी लोगों ने इसको पढ़ा होगा, बहुत ही बढ़िया एकांकी है। जगदीश चंद्र माथुर की समीक्षात्मक रचना का नाम बताइए। तो समीक्षात्मक रचना परंपराशील नाट्य। जगदीश चंद्र माथुर किस संवेदना के कवि हैं? तो छायावादी संवेदना के मान सकते हैं, छायावादी संवेदनाओं से ग्रस्त हैं। भोर का तारा किस प्रकार की एकांकी है? भोर का तारा किस प्रकार की एकांकी है? तो इसका उत्तर है ऐतिहासिक एकांकी। किस प्रकार की एकांकी है? ऐतिहासिक एकांकी है। जगदीश चंद्र माथुर के नाट्य रचनाओं के नाम बताइए। तो कोणार्क उन्नीस सौ इक्यावन, शारदिया उन्नीस सौ उनसठ, पहला राजा 1970, पहला राजा 1970, बंदी उन्नीस सौ चौवन, गगन सवारी उन्नीस सौ अट्ठावन, कुंवर सिंह की टेक उन्नीस सौ चौवन और दशरथ नंदन। तो कोणार्क उन्नीस सौ इक्यावन, शारदिया उन्नीस सौ उनसठ, पहला राजा 1970, बंदी उन्नीस सौ चौवन, गगन सवारी उन्नीस सौ अट्ठावन, कुंवर सिंह की टेक उन्नीस सौ चौवन और दशरथ नंदन है उसका जो सन है वो उपलब्ध नहीं हो पाया। शेखर को राजकवि का पद किसने प्रदान किया? स्कंदगुप्त ने। और ये प्रश्न शेखर से संबंधित और जो स्कंदगुप्त वाला सेकंड ग्रेड में पूछा भी था। तो शेखर को राजकवि का पद किसने प्रदान किया? तो स्कंदगुप्त ने। भावुक हृदय शेखर कहाँ के कवि थे? उज्जैनी के थे। शेखर का विवाह किससे हुआ? छाया से हुआ। छाया के सौंदर्य से प्रभावित होकर शेखर ने किसकी रचना की? भोर का तारा की रचना की। शेखर के मित्र का क्या नाम था? तो माधव था। माधव ने शेखर से क्या मांगा? वाणी मांगी। क्या मांगा? वाणी मांगी। कोमल हृदय की चीज किसे कहा गया है? कविता को कहा गया है। शेखर के जीवन की दो साधनाएँ कौन सी थी? छाया का प्यार और कविता। शेखर के जीवन की दो साधनाएँ कौन सी थी? छाया का प्यार और कविता। छाया किसकी बहन थी? देवदत्त की बहन थी। छाया किसकी बहन थी? तो इसका उत्तर है देवदत्त की बहन थी। तक्षशिला पर आक्रमण किसने कर दिया था? तो तक्षशिला पर आक्रमण है वो तोरमाण ने किया था। तोरमाण ने किया था। तोरमाण कौन था? तो हूणों का सरदार था। वीरभद्र किससे मिल गया था? वीरभद्र हूणों से मिले गया था। देवदत्त ने किसको बचाने के लिए अपने प्राण न्योछावर कर दिए? बीस सैनिकों को बचाने के लिए अपने प्राण न्योछावर कर दिए। शेखर ने अपने ग्रंथ भोर का तारा को उठाकर क्या किया? आग के हवाले कर दिया। भोर का तारा को जलाने पर छाया ने क्या कहा? माधव तुमने तो मेरा प्रभात नष्ट कर दिया। माधव तुमने तो मेरा प्रभात नष्ट कर दिया। ये पंक्ति ध्यान में रखना, क्योंकि इस नाटक में ये नहीं है कि शेखर तुमने मेरा प्रभात नष्ट कर दिया, माधव तुमने मेरा प्रभात नष्ट कर दिया, ये पंक्ति है। शेखर ने जब छाया से प्रभात नष्ट होने की बात सुनी तो क्या कहा? शेखर तो अब तक भोर का तारा था, अब वह प्रभात का सूर्य होगा। कि शेखर अब तक क्या था? भोर का तारा था, और अब वो अपनी वाणी के द्वारा लोगों को जागृत करके क्या बनेगा? वह प्रभात का सूर्य बनेगा। प्रत्येक पुरुष के लिए स्त्री एक कविता है। ये कथन किसका है? कि प्रत्येक पुरुष के लिए स्त्री क्या है? एक कविता है। ये कथन है छाया का, यानी ये कथन किसका है? छाया का है। शेखर भोर का तारा को किसको भेंट करने वाला था? महाराज स्कंदगुप्त को। किसको भेंट करने वाला था? महाराज स्कंदगुप्त को। मैं केवल रात के तीसरे पैर में कविता लिख सकता हूं, ये कथन किसका है? शेखर का।
तो बहुत ही मोस्ट, और आगे जो है अपना नेक्स्ट वीडियो वो और भी मोस्ट नीचे, क्योंकि उसका टाइटल दिख रहा है उसने कहा था। तो दोस्तों शुभ रात्रि, आपका बहुत बहुत आभार। देखते रहो, लाइक करते रहो, कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, शुभ रात्रि।